और चैट जीपीटी अकेला नहीं है, अभी उसका बहुत ज़्यादा बज क्रिएट हो गया है मार्केट में, बट उसके अलावा और भी बहुत सारे ऐसे सॉफ्टवेयर्स हैं जो कि एआई बेस्ड है और अलग अलग तरीके से डिसरप्ट कर रहे हैं अलग अलग इंडस्ट्रीज़ को। और अब क्या हो रहा है इस बार, पहली बार हिस्ट्री में, कि सब कुछ जो अलग अलग था वो सिंथेसाइज हो गया है, वो सब कुछ एक साथ आ गया है। तो कुछ इतना बड़ा हो रहा है which is beyond your imagination. और ये बात आप कर रहे हो आज, यानी चैट जीपीटी फोर के बारे में आप बात कर रहे हो। सोचो फाइव में क्या होगा, सिक्स में क्या होगा, टेन में क्या होगा। बिल्कुल ऐसा है जब कंप्यूटर आया था तब कैसा था, या जब मोबाइल आया था तब कैसा था और आज कैसा है। तो आप समझ सकते हो कि अगले दो साल में, पाँच साल में, दस साल में क्या होने वाला है। इंडिया में जो मैं ऑब्जर्व कर रहा हूँ, जितने भी लोगों से बात कर रहा हूँ, या तो वो इग्नोरेंट है, यानी उन्हें पता ही नहीं है कि ऐसा कुछ हो रहा है, या वो डिनायल मोड में है। आपके साथ में कुछ इंटरेस्टिंग डेटा शेयर करता हूँ, उससे हो सकता है थोड़ा सा दिमाग खुलेगा और आप लोगों को समझ आएगा कि दुनिया अब किस डायरेक्शन में भाग रही है। चैट जीपीटी के बारे में किसी को पता है कि कितने एम्प्लॉइज हैं उस कंपनी में? एनीबडी जिसको आइडिया हो, किसी को नहीं पता। उस कंपनी में आज से एक साल पहले थे 200 एम्प्लॉइज, आज है सिर्फ 400 एम्प्लॉइज। तो आप सोच करके देखो, एक ऐसी कंपनी जहाँ पे सिर्फ 200 एम्प्लॉइज हैं, उन्होंने कुछ ऐसा क्रिएट कर दिया जो वो कंपनी क्रिएट नहीं कर पाई जहाँ पे लाखों एम्प्लॉइज हैं। तो एम्प्लॉइज की जरूरत कहाँ है कुछ भी बड़ा क्रिएट करने के लिए? और इस बार में और पिछली बार में फर्क यह है कि जब भी कोई टेक्नोलॉजिकल डेवलपमेंट हुआ है, चाहे वो मशीनरी हो, फिर चाहे वो न्यूक्लियर वेपन्स हो, उस सब में लोगों ने काम किया है और फिर वो आगे डेवलप हुई है टेक्नोलॉजी। इस बार फर्क यह है कि एआई को हमने डेवलप किया, अब एआई एआई को डेवलप कर रही है। यह बात समझनी बहुत जरूरी है। artificialintelligence है वो इतनी इंटेलिजेंट होती चली जा रही है कि वो खुद सीख पा रही है, खुद समझ पा रही है और उसमें से रोज नई नई कैपेबिलिटीज इमर्ज हो रही हैं।